फीमेल रोबोट थी, उसका रजिस्ट्रेशन पहले से हुआ था, लेकिन अभी तक उस फीमेल रोबोट की ऑनर ने कोई कंप्लेंट नहीं करवाई। दोनों ही रोबोट्स की आंखें टूट चुकी है और मेल रोबोट की मेमोरी चिप तो जल चुकी है, लेकिन फिर भी ग्रेटर उस मेमोरी चिप को टेस्ट के लिए भेज देता है, जिसके बाद जब वो दोनों इन्वेस्टिगेट करते हुए फीमेल रोबोट ऑनर के घर पर पहुंचते हैं तो वो देखते हैं कि उसकी ऑनर भी मारी जा चुकी है और उसकी नाक से ब्लड आ रहा है, जिसके बाद ग्रिग अपने घर पर आता और अपने लिए एक पानी का ग्लास रखता है, जिससे हमें पता चलता है कि ग्रिग भी एक रोबोट का यूज करता है। फिर वो रोबोट अपनी जगह पर खड़ा हो जाता है और अपने असली ग्रीक कंट्रोल चेयर से खड़ा होता है और वहां से जाने लगता है। ग्रिग अपने बेटे के रूम में जाता है, जहां पर वो अपने बेटे और अपनी वाइफ के साथ एक पुरानी फोटो को देखता है। वो अपनी वाइफ मैगी से मिलता है, जो कि असल में उसकी वाइफ का रोबोट है। फिर ग्रिग अपनी वाइफ से कहता है कि उन्हें कहीं घूमने जाना चाहिए और इस बार वो खुद कहीं जाएंगे, ना कि अपने रोबोट्स को लेकर, क्योंकि काफ़ी टाइम हो गया है जब से वो दोनों साथ में कहीं गए हो। हमेशा सिर्फ।